Welcome to sanjibfintech. Uh, this is Sanjeev. Friends, this Diwali BPCL can zoom up by 10% as per news is concerned. एक स्विंग ट्रेडिंग का आइडिया देंगे, उससे पहले सबको रिक्वेस्ट करेंगे please do subscribe my channel. If you want to say something please comment करिए मेरा कमेंट सेक्शन में जाके, और चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना मत भूलिएगा। वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ प्लीज़ मेरा ये वीडियो आप फ्रेंड्स फैमिली मेम्बर के साथ प्लीज़ शेयर करिए। पहले न्यूज़ बता देते हैं। न्यूज़ है कि ओ एम सीस को और एल पी जी को 22,000 करोड़ वन टाइम ये सब्सिडरी कर रहा है, कंपेंसेट कर रहा है गवर्नमेंट। 3 बजे के करीब इसका ब्रीफिंग आएगा मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स के तरफ से। फ्रेंड्स, इसके हिसाब से मेरे को लगता है कि ये आपका ओ एम सीस में थोड़ा सा पॉजिटिव हो सकता है एंड जो bpcl का शेयर है उसमें तेजी आ सकता है। फ्रेंड्स, पहले बता देते हैं ट्वेल्थ अक्टूबर 2022 बाइंग व्यू दे रहा है पोजिशनल bpcl के ऊपर। तीन सौ चार रुपये का करंट मार्केट प्राइस है। नौ रुपये का छोटा सा स्टॉप लॉस जो बैठता है 295 के आसपास। टारगेट होएगा 317 से लेके 340 तक। टाइम होराइजन 15 डेज से, मतलब Diwali से पहले पहले आपको 340 का इसका जो टारगेट है वो टारगेट फ्रेंड्स दिख जाएगा। क्यों बता रहा है हम आपको ऐसा? पहला बात है कि stock जब नीचे होता है ना, तभी stock में आपको बाइंग करके फ़ायदा है, और बाइंग करके फ़ायदा है मतलब 512 से stock आपको अभी मिल रहा है थ्री हंड्रेड के आसपास, 303 लेवल बेसिकली। तो देखा जाएगा it's a huge down from the top. And और एक चीज़ जो बोलना है, इसका जो सेटअप है वो सेटअप बहुत बहुत स्ट्रांग लग रहा है नीचे का जो सपोर्ट के हिसाब से देखा जाएगा one of the best setup ये मेरे को लग रहा है। फ्रेंड्स, आप लोग जानते हैं तब आप तब हम आपको ये बाइंग व्यू देते हैं इन टर्म्स ऑफ पोजिशनल। उसमें जो 50, 220 EMA के नीचे में stock मिलता है। एक बार थोड़ा देख लीजिएगा हम क्या बोलने का कोशिश कर रहे हैं। फ्रेंड्स, बेसिकली ये जो तीन लाइन आपको दिख रहा है यहाँ पे, इसको इनपुट लाइन को 20 कर देते हैं तो 20 आपके लिए सही रहेगा। तो यहाँ पे तीन जो मैंने आपको यहाँ पे लाइन दिखाया है वो लाइन को थोड़ा हम हाइड कर देते हैं। देखिए ये शेयर अभी ओवरसोल्ड जोन पे है, तो मतलब आपके पास किसी भी कंपनी का शेयर हो और वही शेयर को कोई बाई नहीं करना चाहते हैं और वो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग काउंटर हो, तभी आप उसमें बाइंग करेंगे। कैसे आपको पता चल रहा है कि these are the oversold और नॉट? बेसिकली आप थोड़ा सा क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ से पूरा पूरा दिख जाएगा। देखिए हम दिखा रहे हैं आपको, देखिए ये ऑलमोस्ट 40 के आसपास आरएसआई लेवल आके सपोर्ट ले रहा है। तो मेरे को लगता है कि यहाँ से ओवरसोल्ड जोन से ये इतना तक रेंज बाउंड ट्रेड होगा, तो इसका होगा तो ये stock आपको इतना तक भाग जाएगा। थोड़ा सा इसको ईएमए को हम थोड़ा सा बंद कर देते हैं अभी, क्योंकि ईएमएस तो नेगेटिव दिखा ही रहा है कि ईएमएस में इतना दम नहीं है, लेकिन ईएमएस में तभी दम, ईएमए या मूविंग एवरेज में तब भी दम नहीं होता है जब शेयर ओवरसोल्ड लगता है। तो ओवरसोल्ड के हिसाब से सपोर्ट के आसपास लेंगे तो आपको दो पैसा दिख जाएगा। 295 का स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस मेंटेन करके आप यही शेयर में तेजी का मोमेंटम बना के रख के चल सकते हो। सपोज हम दिखा रहे हैं आपको, यहाँ से आप जो चार्ट पुल अप करेंगे तो यहाँ से आपको फर्स्ट टारगेट इतना तक दिख जाएगा एंड सेकंड टारगेट आपको यहाँ से इतना दिख जाएगा। देखिए basically these are the range bound trade. देखिए यहाँ पे गया, फिर नीचे आया, फिर यहाँ से थोड़ा सा ऊपर गया, फिर वही लेवल के आसपास से नीचे आया, नीचे आके इस लेवल के जब नीचे गया तो नीचे जाने के बाद ये stock फिर इसी लेवल पे आके सपोर्ट लेके अभी ऊपर जा रहा है। तो इसी लेवल के पास जाके सस्टेन करेगा, उसके बाद नेक्स्ट फ्यू डेज में ये इतना तक भी जा सकता है, ऐसा मेरा मानना है। फ्रेंड्स, शेयर लेने के तभी मज़ा है जब शेयर डाउन हो। अगर डाउन में अच्छा शेयर होता है तो उसको ऐड करके हमेशा चलना चाहिए। तो उसी हिसाब से मेरे को लगता है कि इस शेयर में बहुत बहुत ज़्यादा एग्रेसिव वे में इसको जो पैटर्न का ब्रेकआउट है वो ओवरसोल्ड के हिसाब से तो वो आपको यहाँ पे दिख सकता है। सेकेंडली, इसका जो और ज़्यादा जो positive impact and positive news है ओ एम सीज के रिगार्डिंग, जो 12 अक्टूबर 2022 को आया है, तो उस हिसाब से लगता है कि इसमें बहुत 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 अच्छा एक फ्लैक्चुएशन आ सकता है। तो ये ओवरसोल्ड stocks और उसके साथ साथ इसका जो न्यूज़ फ्लो है, न्यूज़ फ्लो के साथ जाएंगे तो ये stock में बाइंग व्यू बनता है। उसी हिसाब से मैंने आपको बाई व्यू दिया है।
होप गाइस कि आप यहाँ से अपना जो पोजीशन है वो बना के चले और आपका दो पैसा इसमें प्रॉफिट हो या तो थोड़ा आपको आपका पोर्टफोलियो में इस Diwali तक कुछ पैसा आने का इंतज़ाम हो। फ्रेंड्स एक बात है, अगर लगता है कि मेरा व्यू आपको अच्छा लगता है तो please do subscribe my channel and कुछ भी बाइंग करने से पहले आप अपना जो financial adviser है उसके साथ ज़रूर सलाह लीजिएगा। ये बीटन डाउन stock है, नीचे से सपोर्ट के आसपास है एंड पॉजिटिव न्यूज़ के चलते में हम आपको इसका बाइंग व्यू दिए हैं। रिस्क एपेटाइट, रिस्क टॉलरेंस जो बैठेगा उसके हिसाब से आप ट्रेड करिएगा और ये स्विंग ट्रेडिंग का आइडिया उसी हिसाब से मैंने आपको ये दिए हैं। पेपर ट्रेडिंग करने के बाद ही कुछ करेंगे तो और बेहतर होगा। सोचिए, समझिए, रिस्क टॉलरेंस, डिसिप्लिन ये सब एक्वायर करिए, उसके बाद ही stock में एंट्री करिए। Thank you so much for watching my video. यहाँ से आ, दूसरा कुछ खोजते हैं, लेके आते हैं आपके पास। तब तक के लिए अच्छे रहिए, खुश रहिए, हैप्पी ट्रेडिंग।